बात बताता हूँ, पवन सिंह आज के टाइम में भोजपुरी के सबसे बड़े गायक हैं। कोई अगर नहीं मानता है तो पागल है, ये बता रहा हूं मैं। उसके सामने कोई बैठ करके तान मार दे तो मैं उसके यहाँ गाय चराऊंगा।
पवन सिंह की आवाज़ का दीवाना हर कोई है और उनकी आवाज़ कितनी बेहतरीन है इसके लिए किसी मोहर की ज़रूरत नहीं है। लेकिन भोजपुरी इंडस्ट्री में कुछ लोग ऐसे हैं जो पवन की आवाज़ को भोजपुरी की सबसे बेहतरीन आवाज़ नहीं मानते, तो उनके लिए विनय बिहारी का ये जो वीडियो है काफ़ी है। जी हाँ, विनय बिहारी ने ये कहा है इस वीडियो में कि पवन सिंह से बेहतरीन आवाज़ इस वक्त भोजपुरी इंडस्ट्री में किसी की नहीं है। आपने तो इस वीडियो में सुना ही होगा कि विनय बिहारी किस तरह से पवन सिंह की आवाज़ के कायल है। वैसे विनय बिहारी और पवन सिंह का नाता बड़ा ही बेहतरीन है। जब पवन सिंह नए नए मुंबई में आए थे तो विनय बिहारी ने ही उन्हें सहारा दिया था और वो विनय बिहारी के घर में ही रहते थे। और जब पवन सिंह कामयाब हो गए तो जिस फ्लैट में वो विनय बिहारी के रहते थे वो फ्लैट उन्होंने विनय बिहारी से खरीद लिया। जी हाँ, क्योंकि पवन सिंह का ऐसा मानना था कि इसी फ्लैट से उनकी, इसी घर से उनकी किस्मत चमकी है, इसलिए उन्होंने विनय बिहारी के सामने ये प्रस्ताव रखा और उसके बाद विनय बिहारी ने भी उन्हें लकी चार्म के तौर पर वो घर दे दिया। भले ही आज उस घर में पवन सिंह नहीं रहते हों, पवन सिंह ने अपना दूसरा आशियाना बसा लिया हो, लेकिन मुंबई के अंधेरी स्थित उस घर में पवन सिंह के आज भी कुछ रिश्तेदार रहते हैं। ये पहला मौका नहीं है जब विनय बिहारी ने पवन सिंह की जमकर और दहाड़ कर तारीफ की है। इससे पहले भी वो उनकी आवाज़ के लिए कई बार मीडिया के सामने बहुत कुछ कह चुके हैं। तो क्या कहना चाहेंगे आप हमारी इस रिपोर्ट के बारे में? कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल।